जी हाँ, आपको बता दें रातों रात जेल में मूसेवाला जी का ये गाना the last wish song जो है सुनकर बौखलाहट मच गई है Lawrence Bishnoi के अंदर। आखिरकार क्यों वो बौखला उठा sidhu moosewala जी का ये नया गाना सुनकर? इससे पहले भी वॉच आउट सॉन्ग जो है Lawrence Bishnoi ने सुना था। आखिर कैसे जेल में बैठा बैठा भी Lawrence Bishnoi जो है एक एक पल की जानकारी रखता है sidhu moosewala के पेरेंट्स को लेकर, sidhu moosewala जी के केस को लेकर, और हर जानकारी जो है अपने पास जुटा कर रखता है। यहाँ तक कि फ़ोन से कन्वर्सेशन भी होती है उसकी, व्हाट्सअप चैट होती है, वीडियो कॉल होती है, फ़ोन के जरिए बातचीत होती है। मैं एक फ़ोन की बात नहीं कर रही हूँ, बल्कि पाँच छः फ़ोन जो है Lawrence Bishnoi के पास मौजूद है, जिससे वो बार-बार फेसबुक पर पोस्ट भी करता है। आपको बता दें sidhu moosewala जी के हत्या के इस वक्त जो है डेढ़ साल से ऊपर बीत गया है। बहुत जल्द जो है उनतीस मई 2024 को जो है दो साल भी पूरा हो जाएगा, लेकिन अभी भी जस्टिस अधूरा है, अभी भी जस्टिस नहीं मिला है sidhu moosewala जी को। दरअसल sidhu moosewala जी के पिता balkaur singh जी के जन्म दिवस पर, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि the last wish song जो है रिलीज किया गया, और इस गाने को सुनकर हर किसी की आंखों से आंसू निकल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों लास्ट विश सॉन्ग के अंदर, the last wish song के अंदर जो शब्द कहे गए हैं, जो शब्द लिखे गए हैं, जो गाने के बोल हैं, जिस प्रकार से इस गाने को दर्शाया गया है, चाहे वो सिद्धू के फादर साहब हो इस गाने के अंदर, उनकी मदर हैं इस गाने के अंदर, या फिर sidhu moosewala जी की आत्मा स्वयं इस गाने को जो है फील कर पा रही है इस गाने के अंदर अपने आप को, उनकी अंतिम इच्छाएं जो थी उसे लेकर इस गाने को बनाया गया है, दर्शाया गया है, जिसे देखकर फैंस काफी रो रहे हैं। दर्द भरा गाना है ये अब तक का sidhu moosewala जी का। आप तो ये भली भांति जानते ही हैं कि sidhu moosewala जी अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनकी कितनी दर्दनाक हत्या की गई उनतीस मई 2022 को, लेकिन उनके दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब है। सिद्धू जी के ना रहते हुए भी जो गाना ट्रेंड कर रहा है ना इस वक्त भी, सिद्धू जी का गाना the last wish song अभी भी पांचवें दिन नंबर थ्री पर ट्रेंड कर रहा है यूट्यूब के ऊपर, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। देख सकते हैं आप स्क्रीनशॉट स्क्रीन के ऊपर, जो मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रही हूँ इसमें साफ तौर पे दिख रहा है कि पांच दिन पहले इस गाने को रिलीज किया गया, नंबर वन, नंबर थ्री पर जो है ये ट्रेंड कर रहा है। और वहीं आपको बता दें इस गाने पर जो व्यूज मिले हैं वो अपने आप में अचंभित करने वाले हैं सिद्धू के फैंस के लिए, सिद्धू के दुश्मनों के लिए खास तौर पे। आप देख सकते हैं ढाई मिलियन के करीब व्यूज मिल चुके हैं पांच दिन के अंदर अंदर, और तीन लाख तिरसठ हजार के करीब लाइक्स मिले हैं, बत्तीस लाख, अ, के बत्तीस हजार के करीब जो है इस पर कमेंट्स किए हैं फैंस ने और एक ही कमेंट्स है बत्तीस के बत्तीस हजार में कि hashtag justice for sidhu moosewala. उन्हें जस्टिस चाहिए ही चाहिए और लेकर ही रहेंगे, चाहे कुछ भी क्यों ना करना पड़ जाए। देखिए, ये बात तो बहुत कम लोग जानते हैं कि जेल में बैठा बैठा भी Lawrence Bishnoi जो है अपने काले धंधे चला रहा है, जो भी उसका धंधा है, और जहां भी फिरौती मांगनी होती है वो मांग ही रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा है। यूं कह सकते हैं फाइव स्टार होटल में मौज ले रहा है वीआईपी ट्रीटमेंट के साथ। वो जेल में तो नाम का ही जेल में है, वो निकलना भी नहीं चाहता जेल से, क्योंकि उसे अच्छे से पता है कि अगर वो बाहर आएगा तो बचेगा नहीं। आपको बता दें, sidhu moosewala जी के हत्याकांड में जो है उसका बहुत बड़ा रोल है, हाथ है, और अब इस केस से जो है डिस्चार्ज लेना चाहता है, जिस पर सिद्धू के पिताजी ने साफ तौर पे कहा है कि बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने देंगे हम किसी भी कीमत पर। आपको बता दें, sidhu moosewala जी का वॉच आउट सॉन्ग जब रिलीज हुआ था तब भी Lawrence Bishnoi जेल में बैठा बैठा सिद्धू के पिता की बोलती बंद करने की कोशिश की थी। बार बार किसी से फोन करवा कर या धमकी दिलवा कर जो है बार बार ये कहलवाने की कोशिश की गई कि इस केस से वापसी ले लो अगर जान प्यारी है तो। इस तरह की तमाम धमकियां जो है दी गई थी और सिद्धू के पिता और माता दोनों ही पीछे नहीं हटे, अपनी बुलंद आवाज़ में जस्टिस के लिए आवाज़ उठाते रहे लगातार। अब Goldy Brar को आतंकवादी घोषित कर दिया गया, रेड कॉर्नर नोटिस जो है पहले जारी किया गया था, लेकिन अब आतंकवादी घोषित करने पर जो है बहुत जल्द इंडिया भी लाया जा सकता है Goldy Brar. अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार क्यों बौखलाहट उठ गई है Lawrence Bishnoi को the last wish song सुनकर, जो कि वो वहां पर सिद्धू जी का सॉन्ग सुना गया है, बताया जा रहा है रिपोर्ट्स के मुताबिक। और आपको बता दें वॉच आउट सॉन्ग भी जो है सुना गया था। अब उसके अंदर बहुत बौखलाहट आ गई है कि जिस चीज़ के लिए हमने उसकी हत्या की थी, हम चाहते थे कि वो ना रहे और ना ही उसका गाना ट्रेंड हो, ना ही उसका गाना रिलीज़ होगा, ना कोई गाना बनेगा। लेकिन सिद्धू जी को सारी चीज़ों का पहले से ही ज्ञान था, पता था कि उनकी हत्या होगी और इस प्रकार से होगी, जिस पर उन्होंने गाना भी बनाया था the last ride, और उसी प्रकार से उनकी हत्या भी की गई। और पहले ही वो चालीस पचास गाने जो हैं बना कर गए थे ताकि मेरे पिता को कभी कोई दिक्कत ना हो, कभी किसी पैसे की कमी ना हो और मेरे फैंस को कभी भी निराशा का सामना ना करना पड़े। ऐसे ऐसे गाने वो बनाकर गए हैं। हर महीने सिद्धू के पिता ने जो है वादा किया है कि वो रिलीज़ करेंगे इसी तरह, जिस तरह से the last wish song जो है उनसठ ग्यारह जो उनका कंपनी है sidhu moosewala जी का, उस पर रिलीज़ किया गया और सिद्धू जी के खुद के यूट्यूब चैनल पर भी रिलीज़ किए जाएंगे हर महीने एक गाना। सिद्धू के पिता ने कहा है, ये वादा किया है, फैंस को बिल्कुल भी निराश नहीं करेंगे। और उन्होंने ये भी वादा किया है कि अपने बेटे के लिए, जस्टिस के लिए लड़ते रहेंगे अंतिम सांस तक, अंतिम दम तक। बस उन्हें साथ चाहिए सिद्धू के फैंस का। और फैंस भी हमेशा हर संडे को पहुंच जाते हैं हवेली पर उनका स्पीच सुनने के लिए। सबका साथ बरकरार है सिद्धू के पेरेंट्स के साथ, लेकिन सवाल ये उठता है कि अब तक डेढ़ साल से ऊपर हो गया है इस केस में जो है।
अब तक जस्टिस नहीं मिला है sidhu moosewala जी को, कब मिलेगा आखिरकार जस्टिस? लेकिन सिद्धू के पिता जो है हौसला दे रहे हैं सिद्धू के फैंस को और कह रहे हैं कि जस्टिस तो हम लेकर रहेंगे। क्या है आपकी राय the last wish song को लेकर? आपने सुना है या नहीं? क्या आपके भी आंखों से आंसू निकले इस गाने को सुनकर? और क्या ये दर्द भरा गाना आपको लगा सिद्धू जी का? अंतिम इच्छाओं को लेकर इसमें जो है व्याख्यान किया गया है इस गाने के अंदर। जो भी आपकी राय है जरूर कमेंट सेक्शन के अंदर व्यक्त कीजिएगा और hashtag justice for sidhu moose moosewala अवश्य लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। दोस्तों धन्यवाद।